आःढ consig lai so hey my dear friends I am creation and you're watching creation आठमीत्वर creation के एक और रने वीडियो में आपका स्वागत है तो यार इस वीडियो में मैं आप लोग को दू इन्फरमेशन देने वालों पहला इन्फरमेशन रहेगी हमारे नूव केरैक्टर के उपर में जिनका नाम होने वाला है AMR1 जो कि male character होगा जैनिया जो कि female character होगा और third character होगा हमारे एंड्रिव जो कि हमारे game के अंड्रिव एंड्रिव करेक्टर का elite version तो इन तीनों character के बारे में इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ and then second information रहेगी हमारे new pet से related जिस pet का नाम है alien आपने बिलकुल सही सुना जो जादू वाला alien है वही हमारा अगला pet होने वाला है तो उस pet की ability से लेकर के look सब कुछ इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ so please इस वीडियो को end तक दिखना बिना skip किये दिखना और हो सकी तयार प्लिस वीडियो को like कर देना चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को subscribe करके bell notification को on पर set जरूर कर देना ठीक है तो चलिए वीडियो को start करते हैं so guys सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे new character के बारे में तो हमारा पहला new character आने वाला है yamr1 yamr1 मतलब कि महमद रमदान तो free fire ने महमद रमदान के साथ collaboration किया है तो जाना तो बनता है यह है कोन तो महमद रमदान singer है, actor है, producer है, rapper है, dancer है, millionaire है, millionaire है, billionaire है और यह Arabic country से आते हैं ठीक है इतने सारे हैं हमारे महमद रमदान ठीक है तो अभी गरीना free fire ने बताया है कि महमद रमदान के collaboration के साथ आप लोगों को officially music and video की clip मिल जाएगी तो बहुत जल्द मैंने देखा कि महमद रमदान के official Instagram पर आप जाओगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि महमद रमदान ने वहाँ पर एक push डाला है और बताया कि उन्होंने गरीना free fire मीना के साथ collaboration किया है और वहाँ पर उन्होंने बताया है कि वो लोग music और video बना रहें तो बहुत जल्द आप लोगों को जैसी OB27 का update आएगा उसके जश्ट एक या दू दिन बाद आप लोगों को YMR1 से related जो collaboration हुआ है उसकी officially music and video मिल जाएगा ठीक है ना तो अब हम बात कर लेते हैं इसकी ability तो जितना की मुझे पता चला है इसके ability होने वाली passive ability दो ability होती है एक होती active और एक होती passive पैसिव मतलब कि जैसे कैली की ability होती एंडरी की होती दूसरे character में भी हम इनकी ability लगा सकते हैं और आलोक और क्रोनो इनकी खुद की active ability होती ठीक है तो इस प्रकार से हमारा new character की ability होने वाली पैसिव और ऑफिशली तो ऐसा बताया गया है कि अभी तक इसकी ability आई नहीं है जब आप run करोगे 3 second के लिए तब इसकी ability active हो जाएगी देन जो आप first damage मारोंगे वो बढ़के आएगा ठीक है और waste को भी tight कर सकता है ऐसी कुछ इसकी ability होने वाली है लेकिन अभी तक officially तो इसकी ability नहीं बताए गया ठीक है और female character आने वाला है जेनिया और और एक character आने वाले मैंने क्या बताया था एंड्रिव का elite version ठीक है तो अभी तक एक तारीक को आप लोगों बतारो एक तारीक को advanced road सब लोगों के लिए खुल जाएगा तब एक तारीक को यह हमारा one की ability जेनिया की ability और हमारा जो new character है एंड्र लोगों को कुछ बता देता हूँ यह high power machine gun होगी जैसे की machine gun होती यम 249 उस प्रकार सी call हमारी new machine gun आने वाली है ठीक है तो इसकी जो range है वो बहुत दूर तक होने वाली है और इसमें एक shooting mode होगा ठीक है इस gun में एक अलग सा shooting mode होगा machine gun shooting mode को enable or disable कर पाएंगे ठीक है अभी है वो कैसे आने वाली है इन game के अंदर अभी आप screen पर देख सकते होंगे और आप लोगों को ज्यादा information चाहिए तो आप Google पर search कर लेना call आप लोगों को information मिल जाएगे ठीक है अब मैं आप लोगों को बदा देता हूँ हमारे new pet के बारे में जिसका नाम होने वाला है alien हाँ बिल्कुल alien होने वाला है इसके से तो ऐसे ही लग रहा है तो इसकी ability होने वाली है कि एक small छेत्र के अंदर हम लोगों को protection provide करवाएगा and then damage को भी कम करेगा मतलब कि जो enemy के दौर हम लोगों को damage मिलता है वो भी कम करेगा मतलब कि बिल्कुल जादू वाला काम करने वाला है ठ ठीक है तो इसकी more information आप लोगों को जश्ट आप लोगों को पता चलेगी एक अप्रेल को क्योंकि एक अप्रेल को हमारा भूल्ड है तो उसी दिन आने वाला हमारा एडवांस सर्वर तो एडवांस सर्वर के लिए रेडी हो जाओ पीकॉस एडवांस सर्वर में सभी कुछ आप लोगों को पता चल जाएगा इसलिए मैं बोल रहा हूं इस चैनल को सब्सक्राइब करके वैल नोटिफिकेशन को अन कर लेना और मैंने बता दिया कि एडवांस सर्वर में रेजिस्ट्रेशन कैसे करना है ताकि आप लोगों को धेर सारे डामेंड मिल सके विगास आप में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए ठीक है